Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, जो स्टूडेंट AACCC द्वारा ayush यानी B M S, B H M S, B S M S, B U M S में admission लेना चाहते हैं, उनके लिए खुशखबरी यह है कि अभी stray vacancy round से पहले एक स्पेशल mop up राउंड होगा, क्योंकि कुछ कॉलेजेस को पहले परमिशन नहीं मिली थी, उनको अभी परमिशन मिल चुकी है और इस बार J&K भी इस राउंड में पार्टिसिपेट कर रहा है 15% all india quota के लिए। तो इसमें जो कॉलेज ऐड हुए हैं उसमें बिहार का एक कॉलेज है, 19 सीट्स हैं उसमें पटना का। बिहार का ही दूसरा कॉलेज है बेगूसराय का, 6 seat है उसमें। राजस्थान का जोधपुर वाला कॉलेज है, 19 सीट्स हैं इसमें। अखनूर जम्मू का इस बार पार्टिसिपेट कर रहा है, 9 seat है इसमें। इसके अलावा तिरुपति में 9 seat हैं। तो ये तो हो गई government आयुर्वेद इंस्टीट्यूट जो इस राउंड में ऐड हो रहे हैं। इसके अलावा एक government एडेड कॉलेज भी ऐड हो रहा है, वो महाराष्ट्र का कॉलेज है, 11 सीट्स हैं। इसके बाद यूनानी के 4 कॉलेज ऐड हो रहे हैं, बिहार में 19 सीट्स हैं, राजस्थान में 9 seat है, J&K में 9 है और आंध्र प्रदेश में 8 seat हैं। तो इस प्रकार से सभी कोर्सेज को मिला के 115 सीट्स स्पेशल mop up के लिए ऐड हो रही हैं। ये सीटें न्यू ऐड हो रही हैं स्पेशल mop up राउंड के लिए। ये स्पेशल mop up राउंड कंडक्ट होने के बाद stray vacancy round कंडक्ट होगा, जिसमें registration फिर से नहीं किया जाएगा। ये जो आपकी, अ, जो चॉइसें हैं वो चॉइसें दोबारा से फिल होंगी special, sorry, stray vacancy round में। तो एक बार इसका शेड्यूल देख लेते हैं स्पेशल mop up राउंड का। तो registration इसमें 13 से 16 तक है, न्यू registration है। तो जिन Candidates ने अभी तक registration नहीं करवाया है वो 13 से लेके 16 जनवरी 23 तक registration करवा सकते हैं। चॉइस फिलिंग और लॉकिंग 13 से 16 जनवरी 23 तक है। इसके बाद में रिजल्ट 19 जनवरी 23 को आ जाएगा और रिपोर्टिंग 19 से लेके 23 जनवरी 23 तक रहेगी। तो ये तो है स्पेशल mop up राउंड का शेड्यूल। अब हम बात करें इसकी एलिजिबिलिटी की कि कौन-कौन से कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल हैं। तो इसमें फ्रेश registration अवेलेबल है, 13 से 16 जनवरी 23 तक है। जिन कैंडिडेट ने registration नहीं किया है वो registration कर सकते हैं। जिन Candidates ने पहले registration कर रखा है और उनको first round, second round और थर्ड राउंड में कोई प्रकार की seat अलॉट नहीं हुई है उसको, तो वो कैंडिडेट भी इसके लिए एलिजिबल हैं, उनको दोबारा से registration करने की आवश्यकता नहीं है। इसके बाद जो candidate first round, second round और थर्ड राउंड में ऑलरेडी ज्वाइन कर चुके हैं वो अपग्रेड करवा सकते हैं। जो ऑलरेडी ज्वाइन कर चुके हैं कॉलेज वो इसमें अपग्रेड करवा सकते हैं, वो एलिजिबल हैं इसके लिए, उनको भी दोबारा registration वगैरह करवाने की आवश्यकता नहीं है।
अब कौन कौन से कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल नहीं है? तो जिन कैंडिडेट्स ने first round, second round और थर्ड राउंड तक अगर seat विड्रॉल कर ली है या फिर सरेंडर कर दी है तो वो कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल नहीं है। और जो दूसरे प्रकार के कैंडिडेट जिन्होंने स्टेट से seat ले रखी है, ज्वाइन कर रखी है, वो भी कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल नहीं है। और इसके बाद जिन कैंडिडेट्स को थर्ड राउंड में seat अलॉट हो गई थी और उन्होंने ज्वाइन नहीं किया, यानी कि अलॉटेड कैंडिडेट हैं जिन्होंने ज्वाइन नहीं किया, वो कैंडिडेट भी इसके लिए एलिजिबल नहीं है। तो ये हो गया इसका एलिजिबिलिटी और नॉन एलिजिबिलिटी का कि कौन कौन से कैंडिडेट एलिजिबल हैं और कौन से कैंडिडेट एलिजिबल नहीं है। अब admission प्रोसेस सेम पहले जैसा ही है, आपको registration करना है, पेमेंट करना है fees का, इसके बाद में आपने चॉइस फिल करनी है, रिजल्ट आएगा और ज्वाइनिंग करनी है। जिन्होंने ऑलरेडी registration कर रखा है उनको registration करने की आवश्यकता नहीं है, जिसने अभी तक registration नहीं किया है डबल ए ट्रिपल सी की वेबसाइट से, वो registration कर सकते हैं इसमें। अब इसमें admission रूल ये है कि अगर आपको इस राउंड में seat अलॉट हो जाती है तो आपको उसको ज्वाइन करना ही होगा। अगर स्पेशल mop up राउंड में, इस राउंड में आपको seat अलॉट हो जाती है और आप उस पर ज्वाइन नहीं करते हैं तो आपने जो सिक्योरिटी मनी डिपॉजिट की है वो तो फॉरफिट हो जाएगी, उसके साथ साथ आप नेक्स्ट counseling के लिए एलिजिबल नहीं रहेंगे, मतलब आप stray vacancy round में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते अगर आपको seat अलॉट होगी और आप उस पर ज्वाइन नहीं कर रहे हैं तो। तो ये तो थी कंडीशनें और इसका schedule special mop up round का। अब स्पेशल mop up राउंड के बाद stray vacancy round होगा, उसका हम शेड्यूल एक बार देख लेते हैं। तो stray vacancy round होगा, उसमें फ्रेश registration नहीं होगा, उसमें सिर्फ चॉइस फिल ही होगी। तो चॉइस फिल उसमें आप कर सकते हैं 27 से 30 जनवरी 23 तक, और इसके बाद रिजल्ट second फरवरी 23 को आ जाएगा। और इसके लिए stray vacancy round के लिए जो ज्वाइनिंग रहेगी वो थर्ड से लेके एट्थ जनवरी 23 तक, सॉरी फरवरी, एट्थ फरवरी 23 तक रहेगी। तो ये डबल ए ट्रिपल सी का counseling का पूरा शेड्यूल है और जो लास्ट डेट रहेगी वो एटीन्थ फरवरी 23 रहेगी ayush के admission की। ये स्टेट की भी लास्ट डेट है और डबल ए ट्रिपल सी की भी लास्ट डेट है। तो जिन Candidates को ayush में admission लेना है ऑल इंडिया के थ्रू, वो registration करवा के स्पेशल mop up राउंड में पार्टिसिपेट कर सकते हैं और उसके बाद में stray vacancy round में अपना चॉइस फिल करके seat अलॉट करवा सकते हैं। तो ये जानकारी थी स्पेशल mop up राउंड के बारे में। मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक मैं आपसे एक ये बताना चाह रहा हूं कि अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन अवश्य प्रेस करें, क्योंकि इस प्रकार की इंफॉर्मेशन हमारे चैनल पे मिलती रहेंगी, counseling भी रिलेटेड और नीट रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन इस चैनल पे मिलती है। तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक व ज्यादा से ज्यादा आ, इसको लाइक करें। मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।